हर हर महादेव, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल shantiganga.
हिंदू धर्म में भगवान की पूजा करते समय नियमों का पालन करना अनिवार्य समझा जाता है। पूजा की सारी विधि एवं सामग्री उपस्थित होना भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों। इसी पूजा सामग्री में से एक खास वस्तु है पान, जिसे संस्कृत भाषा में तांबूल भी कहा जाता है। पान का यह नाम तांबूल ताम्र शब्द से बना है, जिसका अर्थ है कोई ऐसी वस्तु जो तांबे के रंग जैसी या लाल रंग की हो। यह लाल रंग पान के पत्ते पर लगे कत्थे को दर्शाता है। भारत में आधी से ज़्यादा जनसंख्या पान खाना पसंद करती है दोस्तों। पूर्वी एवं मध्य भारत में तो पान खाने का प्रचलन काफ़ी अधिक है, लेकिन पान का महत्व केवल यहीं खत्म नहीं होता। पान तो धर्म से जुड़ा है दोस्तों। विभिन्न कर्म कांडों में किसी न किसी रूप में पान का प्रयोग किया जाता है। केवल पूर्वी ही नहीं बल्कि दक्षिण भारत में भी प्रत्येक शुभ कार्य से पहले पान के पत्ते के जरिए भगवान को नमन किया जाता है। पान हवन पूजा की एक अहम सामग्री है। हिंदू धर्म में विशेष माने जाने वाले स्कंद पुराण में भी पान का जिक्र किया गया है दोस्तों। बताया गया है कि देवताओं द्वारा समुद्र मंथन के समय पान के पत्ते का प्रयोग किया गया था। यहाँ से पान के पत्ते का इस्तेमाल रोशनी में आया दोस्तों। लेकिन पान के पत्ते की आध्यात्मिक महत्ता तो इससे भी काफ़ी अधिक है दोस्तों। हिंदू मान्यताओं के अनुसार पान के पत्ते में विभिन्न देवी देवताओं का वास है। जी हाँ, एक पत्ते में ब्रह्मांड के देवी देवता वास करते हैं। यह भी एक कारण है कि क्यों क्यों हिंदुओं द्वारा पूजा में पान के पत्ते का इस्तेमाल किया जाता है। कहते हैं कि इस पत्ते के विभिन्न कोनों अथवा स्थानों पर देवी देवता मौजूद हैं। पान के पत्ते के ठीक ऊपरी हिस्से पर इंद्र एवं शुक्र देव विराजमान हैं। मध्य हिस्से में सरस्वती माँ का वास है तथा माँ महालक्ष्मी जी इस पत्ते के बिल्कुल नीचे वाले हिस्से पर बैठी हैं, जो अंत में तिकोना आकार लेता है। माँ पार्वती एवं मांगल्या देवी पान के पत्ते के बाईं ओर रहती हैं तथा भूमि देवी पत्ते के दाहिनी ओर विराजमान हैं। अंत में भगवान सूर्य नारायण पान के पत्ते के सभी जगह पर उपस्थित होते हैं।
केवल एक ही पत्ते में संसार के संपूर्ण देवी देवताओं का वास होने के कारण इसे पूजा सामग्री में इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। किंतु पूजा सामग्री के लिए पान के पत्ते का चयन करने के लिए व्यक्ति को बेहद सावधान रहना चाहिए। हिंदू मान्यता के अनुसार छिद्रों से भरपूर सूखा हुआ एवं मध्य हिस्से से फटा हुआ पान का पत्ता सामग्री के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पान का पत्ता हमेशा सही सलामत रूप में चमकदार एवं कहीं से भी सूखा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इससे व्यक्ति की पूजा साकार नहीं होती है दोस्तों। यदि कोई व्यक्ति पान के पत्ते पर केसर रखकर भगवान गणेश को चढ़ाता है दोस्तों, तो उसके जीवन से सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं। तो यदि आपको भी कोई कष्ट है तो कोई दुख है, कोई दर्द है, किसी भी तरह की कोई परेशानी है तो आप पान के पत्ते पर केसर रखकर भगवान गणेश को जरूर चढ़ाइए दोस्तों। दूसरा उपाय है दोस्तों, बुधवार को पान का सेवन करना उत्तम माना जाता है। दरअसल इस दिन पान के सेवन से आत्मविश्वास में वृद्धि होती है, तो आपको बुधवार के दिन पान का सेवन ज़रूर कर लेना चाहिए दोस्तों। बहुत सस्ता होता है, ज़्यादा महंगा नहीं होता है। यदि पान के पत्तों को एक झालर में पिरोकर अपने मुख्य द्वार पर लटका दे दें आप, तो ऐसा करने से आपकी घर की नकारात्मक शक्तियां नष्ट हो जाती हैं। दोस्तों, सावन के महीने में यदि पान के पत्तों को शिवलिंग पर चढ़ाया जाए तो यह अति लाभदायक होता है। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि पान के पत्तों को शिवलिंग पर चढ़ाने से मन की सभी इच्छाएं पूरी होती हैं। दोस्तों, यदि किसी को नज़र लग गई है तो उसे पान के पत्तों के साथ सात गुलाब की पंखुड़ियाँ खिला दें, इससे नज़र तुरंत दूर हो जाएगी। यह तो आम बात है दोस्तों, किसी को भी नज़र लग जाती है तो ये सबसे सरल और सस्ता उपाय है, आसान उपाय है, इसे आप ज़रूर कीजिए। दक्षिण भारत में तो दोस्तों पान के पत्ते के बीच पान का बीज एवं साथ ही एक रुपये का सिक्का रखकर भगवान को चढ़ाया जाता है। यहाँ किसी भी शुभ कार्य में भगवान से प्रार्थना करते समय पत्ते के भीतर पान का बीज तथा एक रुपए का सिक्का रखने का प्रावधान है। ऐसी मान्यता है दोस्तों कि यदि आप किसी अच्छे काम के लिए रविवार को घर से निकल रहे हों तो पान का पत्ता साथ रखकर घर से बाहर कदम रखना चाहिए। यह व्यक्ति के सभी रुके हुए कार्यों को संपन्न करने में उपयोगी साबित होता है। तो दोस्तों, छोटे-छोटे उपाय हैं, इनको आप ज़रूर कीजिए। ऐसा इसलिए क्योंकि पान का पत्ता स्वादिष्ट होने के साथ साथ दोस्तों विज्ञान की दृष्टि से स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी है। यह इकलौता पत्ता इंसान के शरीर के कितने सारे रोग मिटा सकता है, इसकी कल्पना भी कभी किसी ने नहीं की होगी। दोस्तों, पान के पत्ते को चिकित्सकों द्वारा बड़ी मात्रा में औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका सबसे मूल एवं आसान उपयोग है मुंह को अंदरूनी ठंडक पहुंचाना। यदि किसी कारणवश मुंह के भीतर वाले हिस्से में गर्मी पनप रही है जिसकी वजह से दर्दनाक छाले हो गए हैं तो पान के पत्ते को चबाने से राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा पान के रस को शहद के साथ चटाने से बच्चों को, बच्चों की जो सूखी खांसी होती है वो ठीक हो जाती है। इसके साथ ही बच्चों की छाती में यदि कफ भर गया हो तो पान पर जो अरंड है या उसको अंडी भी बोलते हैं उसका तेल लगाकर थोड़ा गर्म करके छाती पर बांधते रहने से कफ निकल जाता है। केवल पत्ते के रस को निचोड़कर दिन में तीन चार बार पीने से भी हर प्रकार की खांसी से राहत मिलती है। पान के पत्तों का रस आंखों में डालने से रतौंधी की बीमारी में भी लाभ होता है। यदि किसी को सूखी खांसी हो तो पान के पत्ते में वज, अजवाइन और छोटी पीपल रखकर चू-, रखकर चूसने से खांसी ठीक हो जाती है।
पान का पत्ता हाथों पर मलने से मिट्टी के तेल की गंध भी गायब हो जाती है दोस्तों। करके देखिए आप और इसका रिजल्ट भी आप देखेंगे, बहुत ही अमेजिंग मिलेगा आपको। यौन शक्ति बढ़ाने के लिए भी पान के पत्ते का भारी मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसके अलावा यदि पत्ते का रस निकाल कर उसका सेवन पतले दूध के साथ किया जाए तो रुका हुआ पेशाब ठीक हो जाता है। पान के पत्ते का एक और उपयोग काफ़ी रोचक है दोस्तों। यदि पहली बार माँ बनी स्त्री को किसी कारणवश स्तन में दूध न आ रहा हो तो तेल में लिप्त पत्तियाँ स्तनों पर लगाना फ़ायदेमंद साबित होता है। यह न केवल दूध बढ़ाने में सहायक होता है दोस्तों, साथ ही माँ के दूध के स्राव को भी बढ़ाने में मदद करता है। इसके अलावा सांस की तकलीफ, डायबिटीज़, नसों की कमजोरी, सिर दर्द, पेट में कब्ज, शरीर पर घाव इत्यादि रोगों में पान के पत्ते का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो आपने देखा कि पान इतना गुणकारी है, इसीलिए इसे पूजा सामग्री में, धार्मिक अनुष्ठानों में शामिल किया गया है दोस्तों। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर।